साथियों, नए संसद भवन का निर्वाण, नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का उदाहरन है, ये समय और जरुरतों के अनुरूप, खुद में परिवर्तन लाने का प्रयास हैं, मैं अपने जीवन में वोक्षा कभी नहीं भूल सकता, जब 2014 में, पहली बार, एक साउसद के तोर पर, मुझे साउसद भवन में आने का आउसर मिला था, तब लोगतंत्र के इस मंदिर में कदम रखने से पहले, मैंने सीर जुका कर, माथा टेक कर, लोगतंत्र के इस मंदिर को नवन किया था, हमारे वर्तमान, साउसद भवन ने, आजादी के आंदोलन, और फिर, स्वतंत्र भारत को घड़ने में, अपनी एहम भूमी का निभाई है, आजाद भारत की पहली सरकार का गठन भी, यही हुआ, और पहली साउसद भी, यही बैठी, इसी साउसद भवन में, हमारे संविधान की रचना हुई, हमारे लोगतंत्र की पुनस्थापना हुई, बावा साब आमबेड कर, और अन्य वरिष्टों ने, सेंट्रल हॉल में गहन मन्थन के बाद, हमें अपना संविधान दिया, संविधान की मोजुदा इमारत, स्वतंत्र भारत के हर उतार चड़ाओ, हमारी हर चनवतियां, हमारे समाधान, हमारी आशाओं, आकांशाओं, हम हमारी सफलता का प्रतीक रही है, इस भवन में बना प्रत्ते कानून, इन कानूनों के निर्माण के दोरान, संसत भवन में कही गहरी, अनेक गहरी बातें, ये सब हमारे लोकतंत्र की धरोहर है, लेकिन साथियों, संसत के शक्ति साली इतिहास के साथ ही, यथार्थ को भी स्विकारना उतना ही आवश्चक है, ये इमारत अब करीब करीब सो साल की हो रही है, बीते दसकों में इसे ततकालिन जरुपतों को देखते भी ये निरंतर अप्ग्रेड किया गया, इस प्रक्रिया में कितनी ही बार दिवारों को तोड़ा गया है, कभी नया साउंड सिस्टिम, कभी फायर सेप्टी सिस्टिम, कभी आईटी सिस्टिम, लोग सभा में बैटने की जगह बढ़ाने के लिए तो दिवारों को भी हटाया गया, इतना कुछ होने के बाद, सउंसत का ये भवन, अब विश्राम मांग रहा है, अभी लोग सभा देग जी भी बता रहे थे, कि किस तरह बर्सों से मुश्किलों भरी स्थिती रही हैं, बर्सों से नए सउंसत भवन की जरुवत महसूस की गई है, ऐसे में, ये हम सभी का दाईत्व बनता है, कि 21 सदी के भारत को, अब एक नए सउंसत भवन मिले, इसी दिशा में, आज ये शुभारम हो रहा है, और इसलिए, आज जब हम एक नए सउंसत भवन का निर्मान कारिय शुरू कर रहे हैं, तो वर्तमान सउंसत परिशत के जीवन में, नए वर्ष भी जोड रहे हैं, साथियों, नए सउंसत भवन में, ऐसी अनेक नए चीज़ें की जा रही हैं, जिससे सउंसतों की, एफिसेंसी बढ़ेगी, उनके वर्क कल्चर में, आधुनेक तौर तरीके आएंगे, अब जैसे अपने साउंसतों से मिलने के लिए, उनके साउंसत ये ख्षेत्र से लोग आते हैं, तो अभी जो साउंसत भवन है, उसमें लोगों को बहुत दिक्कत होती हैं, आम जनता को दिक्कत होती है, नागरीकों को दिक्कत होती है, आम जनता को अपनी कोई परिशानी, अपने साउंसत को बतानी है, कोई सुखदुख बाटना है, तो इसके लिए भी साउंसत भवन में स्थान की बहुत कमी मैसूस होती है, भविश में प्रत्य एक साउसत के पास ये सुविदा होगी कि वो अपने ख्षेत्र के लोगों से यही निकट में ही इसी इविशाल परिसर के बीच में ही उनको एक ववस्ता में लेगी ताकि वो अपने साउसत के ख्षेत्र से आये लोगों को उनके सुखदुख बाट सके साथियों पुराने साउसत भवन ने स्वतंत्रता के बाद के भारत को दिशा दी तो नया भवन आत्मनिर्भर भारत के निर्मान का गवाँ बनेगा पुराने साउसत भवन में देश की आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए काम हुआ तो नए भवन में 21 सदी के भारत की आकांचाये पूरी की जाएगी जैसे आज इंडिया गेट से आगे नेशनल वार मेमोरियल ने राष्ट्रिय पहचान बनाई है वैसे ही संसत का नया भवन अपनी पहचान स्थापित करेगा देश के लोग आने वाली पीडियां नये भवन को देखकर गर्व करेगी कि ये स्वतंत्र भारत में बना है आज आजी के 75 वर्ष का स्मरन करते हुए इसका निर्मान हुआ है कि लोग आने है